Hello friends, bagdwa sbk के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे 14 और 15 मई को जितने भी करंट के घटनाएं घटित हुई है उन सभी पर एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेके आए हैं। मैं हूं आपका दोस्त bagdwa sir lecturer। तो एक बार वीडियो को शेयर कर दें और पहली बार अगर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि जब भी यहां से वीडियो अपलोड हो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। फ्रेंड्स, आज हम जिन मुद्दों पर बात करेंगे एक बार ब्रीफली आपको बताते हैं। जैसे 14 मई 2022 को भारत के अंदर राजकीय शोक घोषित किया गया है, तो किस देश के प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति के मृत्यु पर यह घोषित किया गया उस देश के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे हाल ही के अंदर नया मुख्य चुनाव आयुक्त नियुक्त किए गए हैं, कौन नियुक्त किए गए हैं उनके बारे में डिटेल जानेंगे और इसके साथ ही भारत निर्वाचन आयुक्त के बारे में स्पेसिफिक जानकारी प्राप्त करेंगे। गेहूं निर्यात पर भारत ने रोक लगा दी है, क्या कारण है उसके बारे में देखेंगे। हाल ही के अंदर किस राज्य के सीएम ने पद से इस्तीफा दे दिया है, कौन सा राज्य है और कौन से सीएम है उनके बारे में चर्चा करेंगे। हाल ही के अंदर खुदरा महंगाई दर जारी की गई है, तो भारत की खुदरा महंगाई दर कितनी रही है उसके बारे में देखेंगे। संयुक्त राष्ट्र संघ के अंदर हिंदी को बढ़ावा देने के लिए भारत के द्वारा कितने डॉलर की सहयोग दिया गया है उसके बारे में देखेंगे। और भारतीय उद्योग परिसंघ के हाल ही के अंदर अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं वो कौन है उनके बारे में देखेंगे। इसके अलावा जितने भी करंट है की घटनाएं हैं वो इस वीडियो में हम देखेंगे, तो एक बार वीडियो को आप शेयर जरूर करें। पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स स्क्रीन पे कि किस अरब देश के राष्ट्रपति के निधन पर, किस अरब देश के राष्ट्रपति के निधन पर भारत ने 14 मई 2022 को राजकीय शोक घोषित कर तिरंगा को आधा झुका दिया है। तो ये देश है फ्रेंड्स यूएई। देश का नाम क्या है? यूएई। संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति शेख खलीफा बिन जायद अल नहान का निधन 13 मई 2022 को हो गया। नाम थोड़ा बड़ा है। यूएई के राष्ट्रपति कौन थे? शेख खलीफा बिन जायद अल नहान का निधन 13 मई 2022 को हुआ। वे लगभग 73 वर्ष के थे। भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सहित कई नेताओं ने उनके निधन पर शोक जताया है। भारत सरकार ने निधन पर 14 मई 2022 को एक दिन का राजकीय शोक घोषित किया और इस दौरान राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा का आधा झुका दिया गया। दूसरी ओर यूएई ने अपने देश में लगभग 40 दिन का राष्ट्रीय शोक घोषित किया है।
शेख खलीफा 3 नवंबर 2004 से यूएई के राष्ट्रपति थे और वर्ष 2019 में वह चौथी बार राष्ट्रपति पद के लिए चुने गए थे। 2004 से लेकर 2019 तक यूएई के जो राष्ट्रपति थे वो वही थे। उनके पिता का नाम था शेख जायद बिन सुल्तान अल नहान, जो 1971 से 2004 तक राष्ट्रपति, पहले उनके पिता थे और उसके बाद वो लगातार रहे। वो देश के पहले राष्ट्रपति थे। उनके पिता जो 1971 के अंदर यूएई की स्थापना हुई थी तब से लेकर उनके पिता थे और 4 से 19 के बीच में उनके बेटे थे। 1948 में जन्मे शेख खलीफा अबू धाबी के सोलहवें अमीर यानी शासक भी माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, यूएई के नए राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? तो हाल ही के अंदर फ्रेंड्स यूएई के जो नए राष्ट्रपति चुने गए हैं उनका नाम है शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहान। नए राष्ट्रपति का नाम क्या है? शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहान। उन्होंने 14 मई 2022 को यूएई का नया राष्ट्रपति चुना गया है। वे दिवंगत पूर्व राष्ट्रपति शेख खलीफा बिन जायद अल नहान के छोटे भाई हैं। वह इससे पहले अबू धाबी के रूलर भी थे और वह उनतीस भाई बहन, मतलब टोटल इनके परिवार में 29 भाई बहनों का जिक्र है। और इससे ये जो अभी हाल ही में जिन राष्ट्रपति की मृत्यु हुई है उसके छोटे भाई हैं। अब बात करते हैं यूएई। यूएई के हाल ही में पीएम कौन नियुक्त किए गए हैं? मोहम्मद बिन राशिद अल खतलूम, ये यहाँ के पीएम है और राष्ट्रपति न्यू नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति ने देश का नया मुख्य चुनाव आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? हाल ही के अंदर जो नया चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है वो नियुक्त किया गया है राजीव कुमार को। राजीव कुमार ने किसका स्थान लिया है? सुशील चंद्रा की जगह उन्हें नियुक्त किया गया है। सुशील चंद्रा 14 मई को रिटायर हो गए हैं, जिसके बाद राजीव कुमार ने कार्यभार संभाला है। वह 15 मई 2022 से 18 फरवरी 2025 तक इस पद पर रहेंगे। कौन? राजीव कुमार। राजीव कुमार के बारे में देखते हैं, वह बिहार झारखंड केंद्र के 1994 बैच के आईएएस अधिकारी हैं। उन्होंने 1 सितंबर 2020 को election commission of India ECI के इलेक्शन कमीशन के रूप में कार्यभार संभाला था। भारत निर्वाचन आयोग के बारे में तो एक भारत निर्वाचन आयोग जो है एक स्वायत्त संवैधानिक निकाय है जो भारत में संघ और राज्य चुनाव प्रक्रिया का संचालन करता है। देश में लोकसभा, राज्यसभा, राज्य विधानसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के चुनाव का संचालन भारतीय राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग के द्वारा किया जाता है। भारतीय संविधान का भाग 15 चुनाव से संबंधित, जिसमें चुनाव के संचालन के लिए एक आयोग की स्थापना करने की बात की गई थी। संविधान के अनुच्छेद 324 से लेकर तीन सौ उनतीस तक चुनाव आयोग और सदस्यों की शक्तियां, कार्य, कार्य काल और पात्रता से संबंधित है। आर्टिकल 324 से 329 तक भारतीय निर्वाचन आयोग का जिक्र है। चुनाव आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को संविधान के अनुसार की गई थी और निर्वाचन आयोग में मूलतः केवल एक चुनाव आयुक्त का प्रावधान था, लेकिन राष्ट्रपति की एक अधिसूचना के जरिए 16 अक्टूबर 1989 को इसे तीन सदस्यीय बनाया गया था। पहले ओनली फॉर एक सदस्य था, लेकिन 1989 के अंदर इसमें तीन सदस्य, जिसमें एक चुनावी आयुक्त होता है, मुख्य चुनाव आयुक्त और दो अन्य सदस्य होते हैं। इसके बाद कुछ समय के लिए इसे एक सदस्यीय आयोग बना दिया गया था और 1 अक्टूबर 1993 को इसका तीन सदस्यीय आयोग वाला स्वरूप फिर से बहाल कर दिया गया था। यह बात रखी गई थी 1989 को, लेकिन उसके बाद भी एक सदस्य ही चलता रहा, लेकिन 1993 को ये तीन सदस्य वाला प्रारूप लागू किया गया। तब से निर्वाचन आयोग में एक मुख्य चुनाव आयुक्त और दो चुनाव आयुक्त होते हैं। निर्वाचन आयुक्त का सचिवालय नई दिल्ली के अंदर स्थित है। मुख्य निर्वाचन अधिकारी आईएएस रैंक का अधिकारी होता है, जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है तथा चुनाव आयुक्त की नियुक्ति भी राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। इनका कार्यकाल छह वर्ष या 65 वर्ष की आयु, दोनों में से जो भी पहले हो वो होता है। और उन्होंने भारत के निर्वाचन न्यायालय के न्यायाधीशों के समक्ष दर्जा प्राप्त होता है। जो सर्वोच्च न्यायालय है उसके जो न्यायाधीश है उसके समक्ष उनको दर्जा प्राप्त होता है चुनाव आयुक्त को, और समान वेतन और भत्ते मिलते हैं। मुख्य चुनाव आयुक्त को संसद के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया के समान ही पद से हटाया जाता है। जिस तरह सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों को हटाया जाता है, उसी सेम प्रोसेस से हम भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त या आयुक्त को हटा सकते हैं। ये हमारा लोगो है। सभी प्रतियोगिता परीक्षा अति महत्वपूर्ण क्लासेज, Current affair की daily class Bagdwa sir lecturer के द्वारा आपको उपलब्ध करवाई जाती है, तो एक बार वीडियो को शेयर जरूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने क्या वजह बताते हुए गेहूं के निर्यात पर रोक लगा दी है? तो भारत ने इसकी वजह क्या बताई है? खाद्य सुरक्षा। फ्रेंड्स, किसने निर्यात पर रोक लगाई है? तो DGFT, director general of foreign trade ने रोक लगाई है। गेहूं को अब प्रोहिबिटेड लिस्ट के अंदर रख दिया गया है। क्यों रोक लगाई है? नोटिफिकेशन में डीजीएफटी ने कहा है कि गेहूं की कीमत ग्लोबल स्तर पर अचानक बढ़ गई है, इसकी वजह से भारत इसके पड़ोसी देश और कई देशों की खाद्य सुरक्षा संकट में है। भारत ने बढ़ती घरेलू कीमतों को नियंत्रित करने के उपाय के तहत गेहूं के निर्यात पर तत्काल प्रभाव से प्रतिबंध लगाया है। सरकार की अनुमति से ही निर्यात हो सकेगा। हालाँकि नोटिफिकेशन में यह भी कहा गया है कि भारत सरकार के द्वारा किसी दूसरे देश की खाद्य जरूरत के लिए निर्यात की अनुमति दी जा सकती है। इसके अलावा वो गेहूं के निर्यात किए जा सकेंगे जिनके आईसीएलसी जारी है या शिपमेंट के लिए तैयार हैं।
रूस यूक्रेन विवाद से भी दुनिया में गेहूं का संकट बढ़ चुका है। चीन के बाद भारत दुनिया का सबसे बड़ा गेहूं उत्पादक देश है, लेकिन गेहूं निर्यातक की रैंकिंग में सबसे बड़ा रूस है। रूस यूक्रेन विवाद कई तरह के प्रतिबंधों की वजह से रूस का गेहूं अंतर्राष्ट्रीय बाजार में नहीं आ पा रहा है। ऐसे में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर गेहूं की कीमत बढ़ चुकी है। भारत में गेहूं के उत्पादन में गिरावट का अनुमान है। 2021-22 के रबी सीजन में गेहूं का उत्पादन घटने का अनुमान बताया गया है। इस वर्ष गर्मी के मौसम के जल्दी आने के चलते सरकार ने 111.32 मिलियन टन से उत्पादन के अनुमान को घटाकर 105 मिलियन टन कर दिया। ऐसा अनुमान था कि भारत का जो गेहूं उत्पादन होगा 111.32 मिलियन टन होगा, लेकिन अब अनुमान ऐसा लगाया जा रहा है कि ये जो 111 से घटाकर कितना कर दिया है, 105 मिलियन टन, लगभग 10.59 करोड़ टन, 105 मिलियन टन का मतलब होता है। बीते एक साल में आटा करीब 13% महंगा हो चुका है। ऐसे में भारत सरकार को देश की खाद्य सुरक्षा की चिंता हुई है। इसी वजह से डीजीएफटी ने गेहूं के निर्यात पर रोक लगाई है। केंद्र सरकार का यह फैसला तब आया जब अभी भारत ने गेहूं के निर्यात को बढ़ाने का लक्ष्य रखा था। गेहूं के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने एक डेलीगेशन भी गठित किया था। इस डेलीगेशन को गेहूं के निर्यात को बढ़ावा देने की संभावनाओं का पता लगाने के लिए मोरक्को, ट्यूनेशिया और इंडोनेशिया सहित 9 देशों में भेजने की बात सामने आई थी। लेकिन इस घोषणा के ठीक 2 दिन बाद ही सरकार ने तत्काल प्रभाव से गेहूं के निर्यात पर रोक लगा दी है। तो ये थी गेहूं के निर्यात से संबंधित स्पेसिफिक जानकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री विप्लव कुमार देव ने 14 मई 2022 को पद से इस्तीफा दे दिया? तो विप्लव कुमार कहाँ के सीएम थे? त्रिपुरा के। त्रिपुरा के सीएम थे विप्लव कुमार। इन्होंने पद से इस्तीफा दिया है। उन्होंने राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य, तो त्रिपुरा के राज्य गवर्नर कौन है? राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य हैं। विप्लव कुमार देव वर्ष 2018 में त्रिपुरा के सीएम बने थे। अगले ही साल इस राज्य में विधानसभा चुनाव भी थे। माना जा रहा है कि राजनीतिक कारणों से यह इस्तीफा हुआ है। त्रिपुरा की राजधानी का नाम क्या है? अगरतला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में खुदरा महंगाई दर, भारत के अंदर खुदरा महंगाई दर अप्रैल 2022 में कितनी रही है? तो भारत के अंदर खुदरा महंगाई दर जो है फ्रेंड्स 7.8% रही है। भारत की खुदरा महंगाई दर अप्रैल 2022 में सालाना आधार पर 8 साल के उच्च स्तर 7.8% पर पहुंच गई है। सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय मोस्पी के राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एनएसओ ने 12 मई 2022 को यह आंकड़ा जारी किया था। इससे पहले मार्च 2022 में यह दर कितनी थी? 6.95% थी।
आरबीआई के लक्षित टारगेट महंगाई दर से भी ज़्यादा है। कानून के अनुसार आरबीआई को खुदरा महंगाई दर को 4 परसेंट के स्तर पर बनाए रखना आवश्यक है। ये नियम अक्टूबर 2016 के अंदर लागू हुआ था। लॉ में आरबीआई के लिए महंगाई नियंत्रण के लिए कुछ गुंजाइश रखी गई थी। किसी विशेष महीने में महंगाई दर निर्धारित 4 परसेंट से 2 परसेंट घटा या बढ़ा सकती है, लेकिन अप्रैल 2022 में महंगाई इससे भी काफी ज्यादा 7.8 परसेंट रही, जो लगभग 4 परसेंट के स्तर से दुगना स्तर था। 2016 का जो कानून था, लॉ था, उसमें ये 4 परसेंट था और ऐसा भी माना जा रहा था किसी महीने के अंदर 4 परसेंट से 2 परसेंट बढ़ या घट सकता है, लेकिन इस बार तो 2022 में 7.8 परसेंट मतलब 4 परसेंट का दुगना रहा। क्या यूक्रेन रूस विवाद के कारण भारत में महंगाई बढ़ी है? भारत में महंगाई बढ़ने के कई कारण हैं, उनमें से एक है यूक्रेन रूस विवाद। विवाद के कारण कच्चे तेल के बढ़ते दामों ने भी भारत में महंगाई बढ़ा दी है। ध्यान देने की बात यह भी है कि रूस यूक्रेन विवाद फरवरी 2022 में शुरू हुआ, लेकिन भारत में महंगाई पहले से भी 6 परसेंट से ऊपर थी। तो इसका एक कारण हो सकता है, लेकिन भारत में तो पहले से भी इसकी महंगाई जो थी 6 परसेंट से अबव थी। अक्टूबर 2019 से खुदरा महंगाई उच्च स्तर पर रही है। तब से लेकर एक आर, बार आरबीआई ने 4 परसेंट लक्षित महंगाई दर को छुआ था। बाकी सभी अन्य महीनों में ये केवल 4 परसेंट से अधिक रही, बल्कि नियमित रूप से 6 परसेंट से अधिक स्तर से भी ऊपर रही थी। महंगाई की गणना कैसे की जाती है? महंगाई की गणना कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स सीपीआई से की जाती है। इस इंडेक्स में अलग अलग कैटेगरी होती है। इस इंडेक्स में तीन मुख्य कैटेगरी होती है, जिसमें एक होती है खाद्य वस्तुएं, फूड आइटम्स, एक होता है ईंधन और प्रकाश, फ्यूल लाइट्स, और एक होता है कोर सेक्टर। अब इनकी बात करें कि इंडेक्स में खाद्य वस्तुएं जो है वो 46 परसेंट है, ईंधन और प्रकाश जो है 7 परसेंट है और कोर जो है वो 47 परसेंट है। वर्ष 2019-20 में महंगाई बढ़ने का मुख्य कारण था खाद्य वस्तुओं के प्राइस को 6 परसेंट बढ़ा देना। वर्ष 2022-21 में जब महामारी ने अर्थव्यवस्था को प्रभावित किया तो खाद्य कीमतों में 7.3 परसेंट की वृद्धि हो गई। यहां तक कि कोर महंगाई में भी 5.5 परसेंट की वृद्धि हुई, लेकिन इस दौरान ईंधन की कीमत मुद्रास्फीति वर्ष 2019-20 में 1.3 और 2020-21 में 2.7 रही। वर्ष 2021-22 में जिस वर्ष वैश्विक अर्थव्यवस्था ने तेजी में सुधार करना शुरू किया, भले ही खाद्य मूल्य मुद्रास्फीति 4 परसेंट तक कम हो गई थी, लेकिन ईंधन की कीमतों में 11.3 परसेंट की वृद्धि हुई।
महंगाई से आम जनता पर क्या प्रभाव पड़ता है? लोग वस्तुओं की खरीदारी कम करेंगे, लोगों की चीज़ों को लेकर डिमांड कम हो जाएगी, बचतकर्ता और उधारकर्ता की दिक्कत होगी। महंगाई से सरकार को क्या फायदा है? सरकार को ऋण दायित्वों को पूरा करने में मदद करेगी। अल्पावधि में सरकार जो अर्थव्यवस्था में सबसे बड़ी कर्जदार है, अधिक महंगाई से लाभान्वित होती है। महंगाई से सरकार को अपने राजकोषीय घाटे के लक्ष्य को पूरा करने का मौका मिलता है। महंगाई से रुपए के विनिमय दर पर प्रभाव पड़ता है, एक्सचेंज रेट पे। उच्च मुद्रास्फीति का मतलब है कि रुपया कमजोर हो रहा है। यदि आरबीआई पर्याप्त तेजी से ब्याज दरों में ब्याज दरों के अंदर वृद्धि नहीं करता है तो कम रिटर्न के कारण निवेशक दूर रहेंगे। ये अधिक महंगाई की ओर ले जाता है। लगातार अधिक महंगाई लोगों के मनोविज्ञान को बदल देती है। तो ये सब महंगाई पर आम जनता पर भी इफेक्ट पड़ता है। तो ये महंगाई के बारे में हमने संपूर्ण जानकारी आपके साथ शेयर की है, तो एक बार वीडियो को आप जरूर शेयर कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड, संयुक्त राष्ट्र में हिंदी को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार ने कितने रकम का सहयोग दिया है? तो संयुक्त राष्ट्र के अंदर हिंदी को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार के द्वारा 8 लाख डॉलर का सहयोग दिया गया है। भारत के स्थानीय उप प्रतिनिधि आर रविंदर ने इस राशि का चेक संयुक्त राष्ट्र के वैश्विक संप्रेषण विभाग को सौंपा है। इस रकम से संयुक्त राष्ट्र में हिंदी भाषा को बढ़ावा मिलेगा। संयुक्त राष्ट्र के जन सूचना विभाग के सहयोग से वर्ष 2018 में हिंदी संयुक्त राष्ट्र परियोजना की शुरुआत की गई थी, जिसका मकसद था हिंदी भाषा में संयुक्त राष्ट्र की लोग लोगों तक पहुंच को बढ़ावा मिले। तो भारत ने इसमें सहयोग किया है 8 लाख करोड़ रुपए का। नेक्स्ट है, भारतीय उद्योग परिसंघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो भारतीय उद्योग परिसंघ के नए अध्यक्ष बने हैं विकास, नए अध्यक्ष जो बने हैं फ्रेंड्स वो है संजीव बजाज। संजीव बजाज जो है भारतीय राष्ट्रीय परिसंघ उद्योग के नए अध्यक्ष चुने गए हैं। संजीव बजाज वर्ष 2022-23 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ सीआईआई के अध्यक्ष का पद ग्रहण किया है। उन्होंने टाटा स्टील के सीईओ टीवी नरेंद्रन की जगह ली है। भारतीय उद्योग परिसंघ जिसकी स्थापना वन एट्टी नाइन फाइव अठारह सौ पिचानवे में हुई थी और मुख्यालय नई दिल्ली के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवरत्न कंपनी आरसी लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? तो रविंदर सिंह ढिल्लो, रविंदर सिंह ढिल्लो इसके प्रबंध निदेशक नियुक्त किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व प्रवासी पक्षी दिवस तो ये मनाया जाता है फ्रेंड्स मई के दूसरे शनिवार को और अक्टूबर के दूसरे शनिवार को। अक्टूबर में भी आता है और मई में भी आता है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही रहेगा।
वर्ष 2022 में इस दिवस की तिथियां 14 मई और 18 अक्टूबर को है और 2022 की जो थीम है प्रवासी पक्षी दिवस की वो है लाइट पॉल्यूशन, प्रकाश प्रदूषण, ये थीम रखी गई है। कृत्रिम प्रकाश विश्व स्तर पर प्रतिवर्ष कम से कम दो प्रतिशत बढ़ रहा है और यहाँ कई प्रजातियों पर प्रतिकूल प्रभाव डालता है। प्रकाश प्रदूषण प्रभावी पक्षियों के लिए एक महत्वपूर्ण खतरा है जो रात में उड़ने पर भटकाव पैदा करता है, जिससे इमारतों से टकराव भी होता रहता है। उनकी बायोलॉजिकल क्लॉक में गड़बड़ी होती है और लंबी दूरियों के प्रवास के कारण उनकी क्षमता में हस्तक्षेप होता रहता है। दुनिया में कुल नो फ्लाईवे का मतलब है कि प्रवासी पक्षियों के उड़ान का रूट है। भारत मध्य एशिया फ्लाईवे भी इसमें शामिल है। तो ये था 14 मई और 15 मई 2022 की जितने भी करंट के घटनाएं थी जो 2022-23 के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट साबित हो सकती थी, वो सभी आपके साथ विद क्वेश्चन के साथ आपके साथ शेयर की है और संपूर्ण डिटेल आपको बताई गई है। तो एक बार वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि मैं हूं आपका दोस्त bagdwa sir lecturer, जो प्रतिदिन इस bagdwa sbk के यूट्यूब चैनल पर Current affair से संबंधित जो भी घटनाएं हैं उनके प्रश्नोत्तरी सीरीज आपके साथ शेयर की जाती है। तो वीडियो को शेयर करें। फ्रेंड्स, इस सभी टॉपिक को कभी भी पढ़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा ब्लॉग का लिंक मिलेगा, वहां से आप कभी भी किसी भी Current affair की क्लास चुटकियों में देख सकते हैं। तो वहां भी आप जरूर ब्लॉग पर विजिट कर सकते हैं। Thank you guys, कल मिलेंगे न्यू वीडियो के साथ।